नम्मु बुद्धाए ये सुंदर सूतर उत्र उप्देष का नाम में चेतना करनियई सूतर चेतना उत्पन होने के बारे में बताया गया सूतर हर एक सूतर के द्यांसे सुननाया है? मिस हो जायँगा ये भी स्रावस्ति में हुआ है, बताया भगवानबूत्पीक्षु जो सील सुराक्षा करता है वो सीलवान ब्यक्ति को एसे अलग से प्रार्तना करना जरूरत नहीं कि मेरा मन की पचताव अफसूस मिट जाए एसा प्रार्तना करना जरूरत नहीं है सील सीर्चा करने वाली सीलवान ब्याक्ति को पचताव नहीं होना नियम धरम है सनातन साथ्य है या नियम धरम मतलब क्या है जनम लिया हुआ ब्याक्ति मर जाता है वो नियम है जनम लिया हुआ ब्याक्ति बिमार पढ़ता है वो नियम है नियम धरम में किसी को चेंज नहीं कर साकता है वैसा एक नियम है सीलवान ब्याक्ति अलग से प्रार्तना करना जरूरत नहीं है मेरा टेंशन, मेरा पारेशान मेरा पाचताव दूर हो इसे प्राटना करना जरूरत नहीं है सील सुराचा करने वाले सील और अन्व्याक्ति का एक नियम दरम ही उज के पास पाचताव नहीं होता है अब यह वही सूत रहे हैं ना दूसरा पकार से बतार जा रहे है इसको बता है बिक्षू जो पाचताव नहीं है अफसोस जिसका पास नहीं है वो ब्याक्ति एसा प्राटना करने एसा चेतना उत्पन करके प्राटना करने जरूरत नहीं है कि मेरे पास पमोदित उत्पन हो एसा प्रार्थना करना जरूरत नहीं है जिसके पास पाचताव चिंता आफसोस नहीं है उनके पास पमुदित उत्पान होना धरमता है नियम धरम है इसके बाद बिक्षु जो पमुदित लोग एसा प्रार्थना करना जरूरत नहीं है कि मेरे पास प्रीति उत्पन हो जाए मुझे प्रीति उत्पन हो जाए इसे प्रार्थना करना कोई जरूरत नहीं है क्योंकि पमुदित लोगों को प्रीति उत्पन होना धर्म है, सनातन सत्ति है, नियम धर्म है बिक्षू, बगवन मुटने बतारे बिक्षू प्रीति मनवाले लोगों को एसाथ अलग से चेतना प्रार्तना जरूरत नहीं है कि मेरा सरीर हलका हो जाए क्योंकि बिक्षू, प्रीति मन से रहने वाले लोगों का सरीर हलका हो जाता है सरीर सांत हो जाता है बिक्षू, सांत होने वाले सरीर वाले लोगों मुझे सारीरिक सुख प्रार्तना करना जरूरत नहीं है सारीरिक वान से सुख प्रार्तना करना जरूरत नहीं है जिसका सरीर सांत हो गया है उसको सारीरिक सुख मिलना नियम धर्म है बिक्षू, सुखी से रहने वाले व्यक्ति मेरा मन में समाधि उत्पन हो जाए यह सप्रार्तना करना बिकार है कोई जरूरत नहीं है क्योंकि जिसको सारीरिक वान से सुख है उसको जरूर समाधि उत्पन हो जाता है वो नियम धर्म है समाधि मान लोग एस आलग से प्रार्तना करना जरूरत नहीं है कि मुझे आरे साथे, उसी प्रकार से ही मुझे जानकार हो जाए मुझे जानने का मभागी मिले, इसे प्रार्तना करना कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मन में समाधी है तो उनको वो सच्चाई को सत्य प्रकार से जाननेवान लोगों को एसा प्रार्त में को ज़रूत नहीं अबोद से ही मिरा मन अना सक्त हो अबोद से ही हर एक चीज से मिरा मन अना सक्त हो एसा प्रार्त नहीं क्योंकि सत्य को आरे सत्य को उसी प्रकार से ही देखने वाले लोगों का मन में अना सक्त उत्पन हो जाता है अवबोट से ही अनासक्त हुए लोग जो कोई हो गया है उन लोग इसी प्रार्तना करना जरूरत नहीं कि हमेशा हमेशा के लिए सारे चीजों से मेरा मन मुक्त हो जाए इस प्रार्तना करना जरूरत नहीं क्योंकि अवबोट से ही अनासक्त जो होता है उनलुक सारे चीजों से हमीशा, हमीशा के लिए मुक्त हो जाते हैं। इसी प्रकार, खुद सारे चीजों से मुक्त हो ग्याना। यही ज्यान, यही फायदा मिलता है कैसे। अवबोद से ही अना सकत होने से। अवबोद से ही अना सकत होने का फायदा लाब कैसे मिलता है। सच्चाय को आरिसत्य को उसी प्रकार से ही दर देखने से। आरिसत्य को उसी प्रकार से ही देखने का फायदा कैसे मिलता है। समाधी से समाधी उत्पन होने कारण क्या है सरीर का सुक सरीर इक सुक उत्पन होने कारण क्या है सरीर सांत होना सरीर हलका होना सरीर सांत हलका होना का फायदा केस मिलता है प्रिती से प्रिती उत्मान होने का कारण क्या है पमुदीते पमुदीते से प्रबोधे ना पमुदीते पमुदीत उत्मान होने का कारण क्या है मान का पचताव आपसोस चिनता नहीं होना मान का आपसोस पचताव नहीं होने का कारण क्या है कुसल सीद एसा है तो संसार नाम का संसार सागर को पार करके विमुक्ति की और जाना चाहेंगे तो ये एक लाइन में एक बाई एक ये सारे धर्म को जानना जरूरत है क्योंकि इसी प्रकार से ही जो कोई ब्याक्ति है उनका इसी प्रकार से ही हारे चीछ होते जाता है एसा है तुसील को सुरक्षा करना बहुत फाइदा है जरूरी है तो आप लोग उसके लिभागे में जाए ये सुत्र उपदिस का नाम क्या है चेतना करने चेतना करने सुत्र साद साद साद